उत्रप्रदेश में आज यानि 10 फरवरी से पहले चुरण का मददान शुरू हो गया पहले चुरण के तहत पस्चमी यूपी की 58 विधान सभा सीटों पर आज वोट डाले गए लेकिन अलिगर जुले की खैर विधान सभा के धूमरा गाउं के लोगों ने मतदान करने से मना कर दिया है बीच में वोटिंग करने से मना करने की वज़े ये थी कि 65 वोट पढ़ने के बाद वोट काउंट 115 बताने लगा किसे तरह की धांदली ना हो इसलिए गाउंवालों ने नई एवियम में नए सिरे से वोटिंग की मांगी और वोट डालने से इंकार कर दिया बिरोध इसका है कि पहले जो वोटिंग हुई है पहले मोकपोल भी करके देखा है तब तो दिखा दिया है लेकिन 65 बोट पढ़ी है 166 बोट पर इन्हें पता पढ़ा है कि 115 बोट लिक लिए उसमें 50 बोट की गड़वड़ है और जनता की मांगे कि दोबारा से यह मसीन नहीं बदली जाए तब बोटिंग करेंगे बोटिंग नहीं कर रहे यह सभी जनता नहीं लिया कि दूसरी मसी नहीं जाए यह मांगे जनता कि अभी बोट कम से कम दो या धाई घंटे दो घंटे से खूब हो गया धाई गंटे साथ बजे से साथ साथ से बंद है नॉर्मल सी बात है कि मसीन जब ट्राइल हुआ तो 50 बोट पढ़े ते 50 बोट डलने के बाद में उसको जीरो किया गया और लोगोंने अपना मद्दान शुरू कर दिया मद्दान सुरू करने के बाद में जब 66 बोट डला तब उन्होंने चैक कहिया तो चैक करने के बाद में पता चला कि वो 115 बोट दिखा रही है जो 50 बोट डलेते वो नूटल नहीं हुए उसी में काउंट हो रहे हैं क्यों हो रह रही टीम को गलती का एहसास हो गया और गलती मान ली गई हाला कि नए सिरे से वोटिंग कराया जाने से एस दीम ने इंकार कर दिया चूक हो गई थी पीठा सी नधिकारी से माक पॉल अच्छा हुआ उसकी परची निकाल करके नियमानुसार काली फैली में और उसके बाद प्रांसपरेंट बॉक्स में पेपर से सील की गए तो सबके साइन है लेकिन कि जब एक्ट्वल सुरू होना तो डाटा इनका कहना है कि मैंने किया था बड़ वह संभुस्या हो नहीं पाया तो इस वजह से वह 50 प्रस दिखाई दे रहे हैं इनकी व्युस्था है हम लोग इसको आन रिकार्ड ले रहे हैं और काउंटिंग के टाइम पे जो हमारे पास मापॉल की परची सीन है उसके अब सुरू हो गया है लोगों को खतम करेंगे लेकिन अधिकारियों ने लोगों को काफी समझाया जिसके बाद जाकर मतदान फिर शुरू हो गया हाला कि वोटरों के मन में अब भी ये बात घर कर गई है कि वाकई मौक्डिल वाले वोट नहीं गिने जाएंगे या उनके साथ धोखा हुआ है वोटिंग शुरू होने से पहले ही इवियम में वोट मौजूद होने से जो हंगामा हुआ उसने मतदाताओं के मन में शक के बीज जरूर बो दिये हैं चुनाओ आयूग बार-बार कहता रहा है कि इवियम पूरी तरह से सुरक्षित है लेकिन इस तरह की लापरवाही फिर से एवियम की बहस को सुर्खियों मे ला देती है आपको बता दें कि 10 फरवरी को पहले चुरण के तहर 58 सीटों पर वोट डाले गए हैं आपके लिए ये खबर लिखी है अभय शर्मा ने मैं हूँ हेमाशू और कैमरे के पीछे हैं जतिन देखते रहे दिललन टॉप शुक्रिया